हेलो मेरे प्यारे बच्चों, welcome back on Mathix YouTube channel. बच्चों आज हम समझने वाले हैं एक्सरसाइज 6.2 NCERT की पेज 129 पर है बच्चों ये क्वेश्चन नंबर 7 Triangles, राइट। तो बच्चों Triangles का ये क्वेश्चन नंबर 7 बहुत आसान लगेगा, बहुत तसल्ली से पूरे फोकस के साथ सुनना देखना, ठीक है, यहां वहां माइंड को डाइवर्ट मत होने देना। And if you are new to this channel तो एज रिक्वेस्टेड बच्चों सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कर देना। देखो इसमें क्या है, यूजिंग थ्योरम 6.1, 6.1 थ्योरम क्या होता है, अगर दो लाइंस पैरेलल दिखें आपको ट्रायंगल के अंदर एक लाइन और किसी तीसरी लाइन से पैरेलल हो, तो बच्चों बाकी की जो दो साइड्स होती है ना ट्रायंगल की, वो बराबर रेशियो में बढ़ जाती हैं, है ना, ये थ्योरम होता है अगर पैरेलल दी हो तो। तो बच्चों ये बोल रहे हैं प्रूव करो, यूज करो थ्योरम 6.1 और प्रूव करो that a line drawn through the mid point of one side. लो भाई पहले तो ट्रायंगल बनाए, ठीक है, लो भैया ये अपना हो गया ट्रायंगल बच्चों, ठीक है, let us say this is a triangle और लाइन बनाई जा रही ट्रायंगल के एक साइड के मिड पॉइंट से। चलो अपन ने ए बी का मिड पॉइंट एम मान लिया बच्चों, let us say M is a mid point. A line drawn through mid point of one side, आप एक साइड के मिड पॉइंट से लाइन बनाना शुरू कर रहे हो, पैरेलल टू अनदर साइड आपने लाइन बनाना शुरू करी बच्चों, और ये पैरेलल दी गई है आपको, आपसे कहा गया पैरेलल टू अनदर साइड, इस साइड से पैरेलल बना देते हैं, ठीक है। चलो देखो ये बना दी पैरेलल, ठीक है। तो बच्चों पैरेलल है अपने पास, this is parallel, this is parallel, let us say this is N, ठीक है। तो गौर से देखना, एम तो मिड पॉइंट दिया, तो बच्चों this will be equal to this, है ना। तो पहले अपन लिख लेते हैं let M be mid point, let M be a mid point of side A B, है ना, अपन ने ए बी का साइड, ए बी साइड का मिड पॉइंट एम मान लिया। तो बच्चों ए एम और बी एम बराबर होंगे भैया। मिड पॉइंट क्या करता है, मिड पॉइंट उस पूरी साइड को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। Let us write A M equal B M, लो भैया ये हो गया, ठीक है। Let us pack this in bracket, box में पैक कर देते हैं, समझ में आया। अब बच्चों पैरेलल दी गई है, चलो भाई बच्चों एक और चीज गिवन है अपन को, क्या गिवन है कि भैया जो एम मिड पॉइंट से लाइन चली है ना वो पैरेलल है किसी दूसरे साइड से, देखो पैरेलल टू अनदर साइड, ठीक है। एम एन पैरेलल बीसी लिखते हैं बच्चों, एम एन पैरेलल बीसी, बच्चों ये दिया गया है हमें, ठीक है, ये दिया गया है, इसको हटा के यहां लिख दूं थोड़ा, ठीक है। और पैरेलल जैसे ही दिख जाए बच्चों, एक अंदर लाइन जा रही है, वो एक ट्रायंगल की एक लाइन से एक साइड से पैरेलल है, तो बच्चों ए एम है ना 6.1 लगा रहे हैं ना अपन, 6.1 बच्चों यहां पर अपन ट्रीट कर देते हैं इसको। तो बाय थ्योरम उन्होंने कहा है 6.1 का यूज करो, बाय यूजिंग थ्योरम 6.1, ठीक है, 6.1 यूज कर रहे हैं। 6.1 क्या कहता है कि भैया एम एन बी सी के पैरेलल है, तो सबसे टॉप पे जो ए है A M upon M B, देखो ये दो लाइंस हो रही है ना भाई, ये दो लाइन डिवाइड हो रही है बेसिकली। बच्चों थ्योरम 6.1 कहता है कि अगर लाइंस पैरेलल हैं तो A M upon M B, ठीक है, लिखते हैं बच्चों A M upon M B will be equal to A N upon N C, A N upon N C, यही होता है ना बच्चों। और ए एम और बी एम बच्चों दोनों बराबर हैं, ए एम और बी एम तो दोनों इक्वल हैं, ए एम बी एम दोनों इक्वल हैं, तो आप एक काम करो, ए एम और एम बी या बी एम की जगह बच्चों हम ए एम लिख देते हैं, ए एम लिख देते हैं, ठीक है। आप क्या कर रहे हो इसको ए एम लिख रहे हो आप इसको एम बी को, क्यों? इसकी वजह से इक्वेशन 1 लिख देते हैं अपन, is equal to A N upon N C बच्चों, और यहां ब्रैकेट लिख लेना बाय इक्वेशन 1। आपने ये जो चेंज करा ना एम बी की जगह ए एम, एम बी की जगह ए एम, वो इक्वेशन 1 की वजह से किया। ये दोनों बच्चों काट देंगे, 1 बचेगा, तो लो भैया 1 is equal to A N upon N C. बच्चों एन सी को यहां भेज दो, मल्टीप्लाई हो जाएगा 1 के साथ, एन सी वन जा एन सी, तो N C is equal to A N आया। अच्छा एक बात बताओ बच्चों, ये जो N C is equal to A one आया, ये क्या प्रूव कर रहा है? N C is equal to A N. इन्होंने कह दिया ये जो एन सी आया और ये जो ए एन आया ये दोनों इक्वल हैं, तो क्या हम ये नहीं बोल सकते कि N is a mid point of A C? यही तो अपन को प्रूव करना है कि थर्ड साइड बाइसेक्ट हो रही है बच्चों, हमें बताना है prove that the third side is bisecting. देखो इसका मिड पॉइंट हो गया एम, इसके पैरेलल है, तो जो थर्ड साइड है क्या वो बराबर बराबर इक्वल इक्वल हो रही है ए एन और एन सी? देखो ए एन और एन सी अपन ने इक्वल कर दिए, तो we can say that yes A N is equal to N C. इसकी बदौलत बच्चों we can say that yes M N, M N parallel to B C, M N bisect, M N bisect, M N ने बाइसेक्ट कर दिया ए सी को, है ना, ए सी के दो टुकड़े हो गए, देखो ए एन इक्वल एन सी, तो we can say that M N bisect A C बच्चों, और यही हमारा प्रूविंग था और यही हमारी प्रूविंग थी बच्चों। लो भैया प्रूविंग हो गई खत्म, गेटिंग माय पॉइंट? लो भाई प्रूव हो गई, बहुत आसान था, यही तो प्रूफ। देखो प्रूफ करना क्या था कि एक साइड के मिड पॉइंट से दूसरी साइड के पैरेलल चली लाइन कि भैया आपको एक साइड का मिड पॉइंट दे दिया तो A M equal B M, A M equal B M, parallel दे दिया, जैसे ही पैरेलल दिया तो बच्चों हमने थ्योरम 6.1 लगा लिया, पैरेलल दिया था ना भाई, ये पैरेलल दिया है बच्चों, यहां पर लिख लो आप, ये गिवन, हाँ ये तो लिखा है मैंने, given M N is parallel to B C है ना, M N parallel B C है, तो अपन ने हाल के हाल A M upon M B is equal to A N upon N C लिख दिया, और ए एम और बी एम बच्चों दोनों इक्वल हैं, ये देखो तो दोनों को काट के 1 लिख दिया, क्रॉस मल्टीप्लाई करा दिया, तो भैया ये पोर्शन आया कि ए एन और सी एन भी इक्वल है, ए एन और सी एन भी इक्वल है, इसका मतलब एन मिड पॉइंट हुआ, एन मिड पॉइंट हुआ का मतलब यस एम एन जो लाइन जा रही है वो थर्ड साइड को बाइसेक्ट कर रही है, दो इक्वल टुकड़े कर रही है बच्चों। आई होप आपको ये एक्सप्लेनेशन समझ में आया होगा। Let us meet on next video with question number 8 बच्चों। Till then happy learning, bye.